Hey guys, welcome back to Zero Six Study Point. और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी drdo ceptam के बारे में। drdo ceptam की आपकी टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी टू में सेप्टम टेन की कट ऑफ क्या जा सकती है, लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं आपकी एग्जाम डेट के बारे में। आप सभी को एग्जाम डेट का बहुत ज्यादा वेट है, तो एग्जाम जो आपका हो सकता है वो आपका कंडक्ट कराया जा सकता है नवंबर के लास्ट वीक में, और इसके बारे में drdo आपका नोटिस निकाल देगा कि आपका एग्जाम कब होगा, कम से कम पंद्रह दिन पहले, ठीक है, बिफोर फिफ्टीन डेज प्रायर वो आपको बता देंगे कि आपका एग्जाम कहाँ होगा, कैसे होगा, किस तरीके से होगा, सिटी विटी सब कुछ वो आपको डिटेल्स प्रोवाइड करा देंगे। और आपका जो एडमिट कार्ड है वो आपका कुछ सात से आठ दिन पहले आपके पास आ जाता है। ओके, तो ये तो बात हो गई एग्जाम डेट की। उसके बाद आता है कि एंड I hope आप सभी की जो प्रिपरेशन है वो काफी अच्छी चल रही होगी, और अच्छी नहीं चल रही तो इसके बाद अच्छी चलनी शुरू हो जाएगी। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपकी प्रिपरेशन और अच्छी हो सके। सबसे पहली चीज, अब बात आती है आपकी जो आपके मार्क्स थे जो आपके एक सौ पचास के अकॉर्डिंग बनाए गए थे लास्ट ईयर, क्योंकि पेपर पैटर्न थोड़ा सा डिफरेंट था। Marks obtained by last candidate in tier one C B T after normalization, तो वो एक सौ पचास के अकॉर्डिंग बनाए गए थे और उसमें था उनका जो पेपर पैटर्न था वो थोड़ा अलग था, तो इस वजह से। और इस बार जो आपका पेपर पैटर्न है उसमें आपके एक सौ बीस क्वेश्चंस हैं। ओके, तो ये तो है बाय टायर वन की बात। तो S T A B agriculture, हम डायरेक्ट Branch के बारे में बात करेंगे। एग्रीकल्चर में आपकी जो, और हम यहाँ ना यहाँ पे एस सी एस टी और ओ बी सी वाली कट ऑफ नहीं जाएंगे, हम डायरेक्ट सिर्फ एक कैटेगरी के बारे में बात करेंगे, क्योंकि अगर आपको एग्जाम क्रैक करना है तो आपको अनरिजर्व्ड वाली कैटेगरी के अकॉर्डिंग अपने एग्जाम को देना है। अगर आपके ये ये मार्क्स आपके कैटेगरी के अकॉर्डिंग आते हैं तो वो आपका एक सेफ साइड है कि वो आपके लिए बोनस पॉइंट हो गया। लेकिन हमको ट्राई करना है कि हमको अचीव करनी है अनरिजर्व्ड वाली कट ऑफ या फिर उससे थोड़े से ज्यादा मार्क्स, तभी आप एक सेफ साइड रहोगे। लेकिन अगर आप अभी से कैटेगरी वाइज अपने आप को डिवाइड करोगे ना कि मेरी कैटेगरी तो ओ बी सी है तो मैं थोड़ी सी कम मेहनत कर लेता हूँ, या मेरी कैटेगरी एस सी एस टी तो मैं थोड़ी सी कम मेहनत कर लेता हूँ, मैं एक की जगह चार टॉपिक्स छोड़कर चला जाता हूँ, मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा नहीं है। ऐसी चीजें बिल्कुल नहीं करनी। जब तक आप ऐसे सोचोगे तब तक आपका सिलेक्शन बिल्कुल नहीं होगा। हमको जो करना है आपका अपना हंड्रेड परसेंट देना है, और सभी स्टूडेंट्स को इक्वल मानते हुए हमको भी अपनी जो कट ऑफ है वो अनरिजर्व के अकॉर्डिंग मार्क्स अचीव करने हैं, और बाकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग हो जाता है तो that is good. Okay, तो ये तो हो गई बातें। अब बात आती है आपकी एग्रीकल्चर की। जो आपकी कट ऑफ गई थी वो आपकी एक सौ सोलह गई थी। आपकी ऑटोमोबाइल की कट ऑफ आपकी एक सौ अठारह गई थी, बॉटनी की आपकी एक सौ तेईस गई थी, ठीक है। और हम इसमें ना परसेंट के अकॉर्डिंग बात करेंगे अभी आगे देखना। ओके, फिर आपकी केमिकल इंजीनियरिंग में आपकी नाइंटी गई थी। ये ना आप देखते रहना कि मार्क्स पर क्या फर्क पड़ रहा है Branch के अकॉर्डिंग। केमिकल इंजीनियरिंग में आपकी सत्तानवे, केमिस्ट्री में आपकी एक सौ चौबीस, then आपका सिविल इंजीनियरिंग में एक सौ सोलह, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में आपकी एक सौ बारह, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में आपकी एक सौ पाँच, then आता है आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग आपका एक सौ चौदह, इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन में आपकी छियानवे, और फिर आपका इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रॉनिक्स या वो sorry electronics communication, electronics telecommunication one hundred and eleven, geology one hundred fourteen, instrumentation one hundred five, library science ninety four, mathematics one twenty six, mechanical engineering one hundred fifteen, metallurgy one hundred four. आप देख सकते हो अगर इंजीनियरिंग की बात करें तो वन हंड्रेड फिफ्टीन, सिविल की वन हंड्रेड फोर्टीन थी, ठीक है। मैथमेटिक्स के आप देख सकते हो वन ट्वेंटी सिक्स है, ये बी एस सी वाले स्टूडेंट्स का होता है, ठीक है। फिर है आपका photography eighty two, physics one twenty five, psychology eighty seven और जूलॉजी वन ट्वेंटी थ्री। जहां पर आप अगर आप बात करते हो अगर बी एस सी वाले जो स्टूडेंट्स हैं जिनका बी एस सी के अकॉर्डिंग है, उनकी आप देख सकते हो कि वन ट्वेंटी के अबव ज़्यादा जा रही है, ठीक है। और साइकोलॉजी में आपकी सत्तासी है तो इसमें थोड़ी बहुत कम है। और वहीं आपकी अगर इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, आपकी civil engineering, mechanical engineering, metallurgy, इन सभी की हम बात करते हैं तो आपकी हंड्रेड के ऊपर है। और जहां बात आती है आपकी मेन Branch की, जो आपकी नॉर्मल जो फोकस्ड Branch है सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल, जो मेन ब्रांचेस होती हैं ज़्यादातर सब इंजीनियरिंग की, <clears throat> उसमें आपकी वन हंड्रेड टेन से अबव है, ठीक है, वन हंड्रेड फिफ्टीन के अप्रॉक्स है, ओके। तो यहां से आप देख सकते हो वन हंड्रेड फिफ्टी में से आपके वन हंड्रेड फिफ्टीन मार्क्स के आसपास आपकी कट ऑफ लास्ट टाइम गई थी। इस बार जो आपका पेपर है वो आपका वन ट्वेंटी का होगा। और यहाँ पर आपकी जो कट ऑफ है, अगर आपको एक Safe Score, हम यहाँ पे कट ऑफ के बारे में छोड़ देते हैं कि कट ऑफ क्या जाएगी, क्योंकि वो तो बहुत सारे चीज़ों पर डिपेंड करती है। कट ऑफ ना आपकी चार से पांच चीज़ों पर डिपेंड करती है। पहले तो आपकी कैटेगरी हो गई, दूसरा आपका नंबर ऑफ क्वेश्चन पेपर्स हो गया, कितने शिफ्ट में पेपर आपका कंडक्ट हुआ था, किस पेपर में आपके ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चंस थे, किस पेपर में आपके कम डिफिकल्ट क्वेश्चंस थे, उन सबको इक्वलाइज करता करा जाता है, उन सबको इक्वल मार्क्स में डिस्ट्रीब्यूट करा जाता है। फिर उसके बाद आपकी एक बेसिक बनाया जाता है कि इन सभी पेपर्स को हम एक सौ बीस, एक सौ बीस या एक सौ दस, एक सौ दस इस तरीके से मार्क्स में डिस्ट्रीब्यूट करके डिवाइड करके वो सारा फॉर्मूला उनका होता है, उसके अकॉर्डिंग वो उसको तैयार करते हैं, ठीक है। तो काफ़ी सारी कैटेगरी के वाइज भी वो आपकी डिवाइड होती है। तो ये तो आपका कट ऑफ का, तो अगर एक्सपेक्टेड बताई जाए तो एग्जैक्टली तो हम इसको नहीं बता सकते, लेकिन अगर हम एक Safe Score बताएं कि आप कितना पर्स, कितने परसेंट मार्क्स आपके अगर वन ट्वेंटी का आपका पेपर है तो आपको कम से कम अचीव करने अपने अस्सी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स। <clears throat> ये यहाँ पे आपका Safe Score है कि अगर आप अस्सी परसेंट मार्क्स लेकर आते हो तो आप टायर टू की प्रिपरेशन बिना झिझक, बिना किसी डाउट के अपनी शुरू कर सकते हो, ठीक है। आपको बिल्कुल भी होल्ड बैक नहीं करना है कि मेरा रिजल्ट आएगा मैं उसके बाद अपनी प्रिपरेशन को शुरू करूंगा, नहीं, बिल्कुल नहीं करना है। अगर आपको लगता है कि आपने वन ट्वेंटी क्वेश्चंस में से हंड्रेड से ज़्यादा क्वेश्चन सही करें, कुछ एक सौ पाँच क्वेश्चन सही करें, तो आपको बिल्कुल भी वेट नहीं करना है, आपको एग्जाम देकर आना है। And next day you have to start your mains preparation, tier two की अपनी प्रिपरेशन शुरू कर देनी है। तो ये तो हो गया आपका Safe Score. उसी के साथ साथ अगर आप अपनी प्रिपरेशन को थोड़ा बेटर करना चाहते हो ना, कि मेरी ये वाली प्रिपरेशन थोड़ी वीक चल रही है, तो सबसे पहली चीज़ हमने आपके रिसेंटली आपकी टेस्ट सीरीज लॉन्च करी थी, ठीक है। इसकी जो लैंग्वेज है मैं आपको बता देता हूँ, इंग्लिश इसकी लैंग्वेज है। ये पेन बीच में चलना बंद हो जाता है इसका, ठीक है। इसकी जो लैंग्वेज है वो आपकी इंग्लिश है, ओके। इसमें आपके टोटल ग्यारह मॉक टेस्ट है। इन ग्यारह मॉक टेस्ट में से एक तो आपका फ्री डेमो टेस्ट है, फ्री मॉक टेस्ट, जिसको सभी स्टूडेंट्स अटेम्प्ट कर सकते हैं, चाहे आप इस टेस्ट सीरीज को बाय करते हो या फिर आप इस टेस्ट सीरीज को बाय नहीं करते हो, डजेंट मैटर। और मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि अगर आप एक इंग्लिश वाले स्टूडेंट हो, इंग्लिश लैंग्वेज आपको समझ में आती है, तो आप प्लीज इस एप्लीकेशन हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करके फ्री वाला मॉक टेस्ट जरूर अटेम्प्ट करना। बाकी इसमें आपके बाकी दस मॉक टेस्ट हैं जो कि आपके अनलॉक होंगे हर संडे को, एवरी संडे सुबह दस बजे आपका मॉक टेस्ट ओपन होता है। और ऑल ओवर इंडिया जितने भी स्टूडेंट्स ने इस टेस्ट सीरीज को बाय करा है वो सारे इंडिया के स्टूडेंट्स इसको अटेम्प्ट करते हैं एक साथ। बहुत सारे स्टूडेंट्स वन ट्वेंटी में से वन नाइंटी भी स्कोर कर रहे हैं, वो वन नाइंटी बोल रहा हूँ, नाइंटी मार्क्स भी स्कोर कर रहे हैं, काफी ज्यादा अच्छा अच्छा वो स्कोर कर रहे हैं और वो हर टेस्ट के साथ अपनी परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर रहे हैं। तो ये चीज ध्यान रखना कि एक बच्चा अभी इस वक्त टेस्ट सीरीज में एक सौ बीस में से नब्बे मार्क्स को स्कोर कर रहा है या फिर नब्बे परसेंट पेपर को भी वो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो अटेम्प्ट कर रहे हैं और काफी हद तक अटेम्प्ट कर रहे हैं, काफी अच्छा परफॉर्म वो कर रहे हैं और हर हर टेस्ट के साथ उनकी परफॉर्मेंस इंक्रीज हो रही है। ये तो आपके हो गए ग्यारह मॉक टेस्ट, ठीक है। उसी के साथ इसमें आपको पचास प्लस प्रैक्टिस टेस्ट मिलते हैं। प्रैक्टिस टेस्ट में हमने आपके कैटेगरी वाइज थोड़े क्वेश्चंस को एक्स्ट्रा बनाया है, ये आपका सिर्फ एक बोनस पॉइंट है इसमें, ठीक है। और <clears throat> उसमें हमने कैटेगरी वाइज आपका बनाया है, जो जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जो रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, जिस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्योंकि एक सौ बीस क्वेश्चन में हम पांच सब्जेक्ट किसी तरीके से पूछ लेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा, ठीक है। हर एक टॉपिक का हम आपको एक एक दो दो क्वेश्चन ही दे सकते हैं टेस्ट सीरीज में, तो ताकि आपको ज्यादा बेटर वे में ज्यादा क्वेश्चंस मिल पाए, ज्यादा आप तरीके से अपनी प्रैक्टिस कर पाओ, हमने उसमें कुछ कैटेगरी वाइज भी डाला है, जिस वजह से आपको ज्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए मिलते हैं और आपको ये समझ आता है कि किस तरीके के क्वेश्चंस drdo पूछता है, किस टॉपिक से drdo क्वेश्चंस पूछ सकता है, या फिर लैंग्वेज कैसी होती है। हमने उसका पूरा इसी पूरे रिसर्च करके इस टेस्ट सीरीज को बनाया है। तो मेक श्योर कि अगर आपको अच्छी लगती है तो आप इस टेस्ट सीरीज को बाय करो। इसका जो प्राइस है वो आपका सेवन फिफ्टी था, और लेकिन thirty first of July जुलाई बोल रहा हूँ, थर्टी फर्स्ट ऑफ नवंबर तक इस टेस्ट सीरीज का प्राइस सिर्फ और सिर्फ थ्री फिफ्टी रुपीज है। और after thirty first of July इस टेस्ट सीरीज का प्राइस बैक टू नॉर्मल हो जाएगा और वो थ्री फिफ्टी रुपीज से ज्यादा होगा। So make sure you grab this opportunity. आपकी दिवाली सेल थी वो आपकी ट्वेंटी सिक्स को ही एंड हो गई थी, लेकिन हमने इसको अभी तक एक्सटेंड करा हुआ है स्टूडेंट्स के रिक्वेस्ट पर। सो, आपकी दिवाली सेल अभी हमारे एप्लीकेशन पे लाइव है। हमारे एप्लीकेशन का जो नाम है वो Zerosix Studypoint है। इसका जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, या फिर आप प्ले स्टोर पर directly zero six study point search करके इसको डाउनलोड कर सकते हो। और मैं ये नहीं बोल रहा कि आप बाय ही करो, बाय करोगे तो आपकी परफॉर्मेंस इंक्रीज होगी, क्योंकि इसका जो पूरा पैटर्न है ना वो आपको रियल एग्जाम का पैटर्न है। और वाई टू बाय मैं आपको बता देता हूँ, इसमें आपकी लैंग्वेज इंग्लिश है, आपके दस क्वेश्चन पेपर हैं, एक फ्री डेमो टेस्ट है, पचास से ज्यादा आपके सब्जेक्ट वाइज प्रैक्टिस टेस्ट है, ये आपका ऑनलाइन एग्जाम पैटर्न पे बनाया गया है।
यहाँ पे आपका टाइमर चलता रहेगा, यहाँ पे आपके क्वेश्चंस होंगे, यहाँ पे आपको क्वेश्चन लिखा होगा, ऑप्शन होंगे, इसको सेलेक्ट करोगे, उसके बाद आप खुद अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज कर सकते हो। इवन आप ये भी देख सकते हो कि आप अदर स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस कैसी है, वो आपसे कितना ज्यादा और कितना कम मार्क्स स्कोर कर रहे हैं। ऑल ओवर इंडिया आपकी अभी रैंक क्या आ रही है, आप ये तक उसमें चेक कर सकते हो। एवरी क्वेश्चन का डिटेल सॉल्यूशन एक्सप्लेनेशन दिया गया है। जब आप टेस्ट को अटेम्प्ट कर लेते हो उसके बाद आप उसको चेक भी कर सकते हो और उसका पूरा डिस्क्रिप्शन एक्सप्लेनेशन पढ़ सकते हो। जो आपके क्वेश्चंस है वो आपके प्रीवियस ईयर पेपर पैटर्न पे बनाए गए हैं। जो आपके लास्ट ईयर सेप्टेम्बर नाइन में क्वेश्चंस पूछे गए थे उसी के बेसिस पे जो क्वेश्चंस जहां जहां से उन्होंने क्वेश्चन पूछे थे हमने वहां वहां उस उस टॉपिक से क्वेश्चंस को डिफरेंट कर करके डिफरेंट तरीके के क्वेश्चंस को वहां से ग्रैब करके इस टेस्ट सीरीज को बनाया है। जो इन क्वेश्चंस का लेवल है वो आपका CEPTAM A N A S T और टेकी एग्जाम जैसे पेपर से इंस्पायर्ड करके बनाया गया है। ठीक है, तो ये जो आपकी कट ऑफ वाली प्लेलिस्ट है, ये जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इस प्ले इस टेस्ट सीरीज का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, फ्री मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करो, उसके बाद अच्छा लगता है तो टेस्ट सीरीज को बाय करो। ठीक है, और इसका जो प्राइस है अभी बहुत चीप है, एक पिज्जे के पिज्जा के प्राइस से भी इसका कम प्राइस है। सो मेक श्योर कि आप एटलीस्ट इस अपने करियर के लिए थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट करो, थोड़ी सी प्रैक्टिस ज्यादा करो, क्योंकि एग्जाम भाई अब दूर नहीं है। आज आपकी अट्ठाईस तारीख है, चांस हो सकता है कि नेक्स्ट अट्ठाईस नवंबर को आपका एग्जाम हो। ठीक है, सो स्टार्ट your preparation. और उसी के साथ हम एक वीडियो बनाएंगे कि आप इस एग्जाम को किस तरीके से क्रैक कर सकते हो कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे फोकस करके। सो उस वीडियो के लिए चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लेना। एक दो एक या एक या दो तारीख से आपकी रेगुलर जनरल अवेयरनेस वाली मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वाली वीडियोस भी आनी शुरू हो जाएंगी। So make sure you subscribe the channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the best.